परिचय बच्चो आज हम अवकल समीकरण सीखेंगे तो प्रश्न है कि हमें अवकल समीकरण को सीखने की आविशक्ता क्यों है? क्या कोई बता सकता है? सेल, क्योंकि अवकल समीकरण एक अभी व्यक्ति है जो मात्राओं और उनके परिवर्तन की दर्से संबंदित है बहुत अच्छा कोई और? सेल, क्या हम अवकल समीकरण के मात्यम से विकासदर का वडन कर सकते हैं? हाँ, और एक अवकलन समीकरण का हल केवल एक संख्या नहीं है अभी तू एक फलन भी है क्या ये दिल्चस्प नहीं है? चलो, अब शुरू करते हैं इस पार्ट में आप जानेंगे की अवकलन समीकरण को कैसे हल करते हैं? उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे अवकल समीकरण की कोटी और घात ग्यात करना अवकल समीकरण के व्यापक और विशिष्ट हल ग्यात करना दिये हुए व्यापक हल वाले अवकल समीकरण का निर्मान करना प्रधक करण चर्विथी द्वारा अवकल समीकरण द्वारा हल निकालना समघातिये अवकल समीकरण को हल करना और रेखिक अवकल समीकरण को हल करना आधार भूत संकल्पनाए एक समीकरण जिसमें स्वातंत्र चर, आश्रे चर एवं उनके अवकलज समलित होते हैं एक अवकलन समीकरण कहलाता है एक ऐसा अवकलन समीकरण जिसमें केवल एक स्वातंत्र चर समलित होता है सामा ने अवकल समीकरण कहलाता है उधारण के लिए dy बटा dx माइनस x लौग x बराबर 0 अवकल समीकरण की कोटी अवकल समीकरण की कोटी अवकल समीकरण में उपस्थेत उच्चतम अवकलज होती है उधारण के लिए 1 बटा x गुणा d2y बटा dx वर्ग बराबर e की खात x एक अवकल समीकरण है। उच्छतम कोटी वाले अवकलज अर्थात d2y बटा dx वर्ग की कोटी दो होती है। अवकल समीकरण की डिगरी यानि खात अवकल समीकरण में उपस्थेत उच्चतम कोटी के अवकलज की उच्चतम घात उस अवकलज समीकरण की घात कहलाती है उधारन के लिए एक बटा X गुणा D2Y बटा Dx वर्ग बराबर E की घात X एक अवकल समीकरण है इसे इस रूप में भी लिखा जा सकता है एक बटा X गुणा D2Y बटा Dx वर्ग सम्पून घात एक बराबर E की घात X अर्थात उच्चतम कोटी के अवकलज की घात एक है उधारन निनलिकित अवकल समीकरण की कोटी और घात ग्यात करें फल दिया गया है की D2Y बटा Dx वर्ग की सम्पून घात तीन जमा DY बटा Dx बराबर साइन एक्स इस अवकल समीकरण में कोटी दो है और घात तीन है अवकल समीकरण का व्यापक एवं विशिष्ट हल व्यापक हल एक NV कोटी के अवकल समीकरण के लिए व्यापक हल एक ऐसा हल है जिसमें हल में अचर राशी C का मान बदल सकता है उधारण के लिए अवकल समीकरण DY बटा Dx बराबर E की खाथ x-2 इसे समीकरण एक से चिन हित करें व्यापक हल को निम्न प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है समीकरण एक के दोनों तरफ समा करण करने पर हमें प्राप्त होता है Y बराबर E की खाथ x-2x प्लस C इसे समीकरण 2 से चिन हित करें हल में C का मान कुछ भी हो सकता है क्यूंकि जब हम Y का अवकलन करते हैं तो C का मान 0 ने हो जाता है क्यूंकि एक अचर का अवकलन 0 ने होता है विशिष्ट हल एक N.V. कोटी के अवकल समीकरण के लिए विशिष्ट हल एक ऐसा हल है जिसमें अचर राशी C का एक विशिष्ट मान होता है इस प्रकार के हल प्रारंबिक मान समस्याओं में होते हैं अवकलन समीकरण DY बटा DX बराबर E की खाथ x-2 का व्यापक हल वाई पराबर E की खाथ x-2x प्लास C है जब y 0 बराबर 3 है इसका ताद पर है x बराबर 0 पर y बराबर 3 है समीकरण 2 में x सथा y का मान रखने पर हमें प्राप्त होता है C बराबर 2 अवकलन समीकरण का विशिष्ट हल है y बराबर E की खाथ x-2x जमातो उधारण अवकलन समीकरण dy बटा dx बराबर 4x-2 का विशिष्ट हल ग्याद कीजे जब x बराबर 3 है तब y बराबर 5 दिया गया है अल दिया गया है dy बटा dx बराबर 4x-2 dy बराबर 4x-2 dx दोनों पक्षों का समाकलन करते है y के सापेक्ष एक का समाकलन बराबर x के सापेक्ष 4x-2 का समाकलन y बराबर 2x वर्ग-2x प्लस c व्यापक्खल है जब y बराबर 5 x बराबर 3 हो तब 5 बराबर 2 गुणा 3 वर्ग-2 गुणा 3 प्लस c 5 बराबर 18 माइनस 6 प्लस c 5 माइनस 12 पराबर c c बराबर माइनस 7 दी गई प्रारंभिक स्थिती के लिए विशेश्ट हल y पराबर 2x वर्ग-2x माइनस 7 है दिये हुए व्यापक्खल वाले अवकल समीकरण का निर्मार स्वेच अचर युक्त तथा xy में एक दिये गई समीकरण से एक अवकलन समीकरण का निर्मार करने के लिए दिये गई समीकरण को x के सापेक्ष निरंतर उतनी बार अवकलित किया जाता है जब तक एक स्वेच अचर ना आ जाए, इन समीकरणों का उप्योग स्वेच अचर को हटाने के लिए किया जाता है। महतपून बिंदू 1. एक रेखा का समीकरण y बराबर mx प्लस c है, जहां m और c स्वेच अचर हैं. 2. मूल्ग से होकर गुजरने वाली एक रेखा का समीकरण y बराबर mx होता है, जहां m एक स्वेच अचर है. 3. वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र h के तथा त्रिज्य आर है, x-h पूरे का वर्ग प्लस y-k पूरे का वर्ग बराबर r वर्ग है. 3. उधारण वक्र कुल का अवकलन समीकरण ग्याद कीजिए. y बराबर mx 6x प्लस nsin 6x जहां mn स्वेच अचर है. हल, दिया है y बराबर mcos 6x प्लस nsin 6x इसे समीकरण एक से चिनहित करें. समीकरण एक का x के सापेक्ष अफकलन लेने पर हम पाते हैं. dy बटा dx बराबर माइनस 6m sin 6x जमा 6ncos 6x इसे समीकरण 2 से चिनहित करें. समीकरण 2 का x के सापेक्ष अफकलन लेने पर हम पाते हैं. dy बटा dx बराबर माइनस 36m cos 6x माइनस 36n sin 6x इसे इस प्रकार से लिखा जा सकता है. dy बटा dx बराबर माइनस 36 गुणा mcos 6x प्लस n sin 6x इसे समीकरण 3 से चिनहित करते हैं. समीकरण 3 में y का मान रखने पर हम पाते हैं. dy बटा dx वर्ग बराबर माइनस 36y अतैव dy बटा dx वर्ग प्लस 36y बराबर शुन्ने यही वांचनिये अफकलज समीकरण है. प्रथम कोटी एवं प्रथम घात के अफकल समीकरण को हल करने की विधियां. प्रितक करने ये चरवाले अफकल समीकरण. अफकल समीकरण निमनी लिखित रूप का होता है. dy बटा dx बराबर fx बटा gy या gy बटा fx या fx गुणा gy. उन्हें क्रमशा इस तरह से लिखा जा सकता है. gy dy बराबर fx dx या dy बटा gy बराबर dx बटा fx या dy बटा gy बराबर fx dx. एवं इसके पस्चाथ वे समकलित हों. उधारण अब कल समीकरण को हल कीजे. dy बटा dx बराबर e की घाथ x-y प्लस x वर्ग गुणा e की घाथ घटा y. हल दिया है dy बटा dx बराबर e की घाथ x घटा y प्लस x वर्ग गुणा e की घाथ घटा y. दाएं पक्ष से e की घाथ घटा y उभे निष्ठ लेने पर हमें मिलता है. dy बटा dx बराबर e की घाथ x प्लस x वर्ग गुणा e की घाथ घटा y. चरों का प्रत्यकरन करते हैं तथा हमें मिलता है E की घात Y DY पराबर E की घात X प्लस X वर्ग DX. दोनों पक्षों का समा कलन करने पर हमें मिलता है Y के सापेक्ष E की घात Y का समा कलन बराबर X के सापेक्ष E की घात X जमा X वर्ग का समा कलन अर्थात E की घात Y बराबर E की घात X प्लस X घन बटा 3 प्लस C ये दिये गए अफकलन समी करण का व्यापक हल है समखातिये अफकलज समीकरण एक प्रधम अफकलज समीकरण के रूप में M, X, Y, D, X जमा N, X, Y, D, Y बराबर 0 को समखातिये कहा जाता है यदि capital M और capital N दोनों गुणांक फलन समानखात के समखातिये समीकरण हो हल विधी प्रतिस्थापन Y बराबर VX या X बराबर UY का उप्योग करते हैं प्रतिस्थापन के बाद परिणामी समीकरण, प्रितक करणिये समीकरण होदा है उधारण अफकल समीकरण को हल कीजे DY बटा DX बराबर X वर्क Y बटा X घन जमा Y घन हल दिया है DY बटा DX बराबर X वर्क Y बटा X घन जमा Y घन इसे समीकरण एक नाम दीजिए ये एक समगातिये अफकलन समीकरण है हम Y बराबर VX रखेंगे X के सापेक्ष दोनों तरव अफकलन करने पर DY बटा DX बराबर X गुणा DV बटा DX जमा V अतैव समीकरण एक को इस प्रकार लिखा जा सकता है V जमा X गुणा DV बटा DX बराबर VX घन बटा X घन जमा V घन गुणा X घन V जमा X गुणा DV बटा DX बराबर V बटा 1 जमा V घन X DV बटा DX बराबर V बटा 1 जमा V घन घटा V जो बराबर होगा V घटा V घटा V किखा 4 बटा 1 जमा V घन के दोनों पक्षों पर समा कलन करते हैं तथा हमें राप्त होता है X के सापेक्ष 1 बटा X का समा कलन बराबर घटा V के सापेक्ष 1 जमा V घन बटा V किखा 4 का समा कलन X के मोट का लॉग बराबर 1 बटा 3 व घन घटा V के मोट का लॉग जमा लॉग C VX के मोट का लॉग बटा C बराबर 1 बटा 3V घन ये इंगित करता है VX बटा C बराबर E की खात 1 बटा 3V घन ये इंगित करता है कि Y बटा C बराबर E की खात X घन बटा 3Y खन अथवा y बराबर c गुणा e खाद x खन बटा 3y खन रह्खिक अफगलन समिकरण रह्खिक अफगलन समिकरण dy बटा dx जमा by बराबर q का हल जहां p और q केवल x के फलन है निम्ने लिकित हैं जहां i.f समकलन गुणक का प्रतिक है तथा इसे नीचे दिये गए सूत्रों के माध्यम से प्राब्त किया जा सकता है i.f बराबर e की खाद x के सापिक्ष p का समकलन यदि अफगलन समिकरण dx बटा dy जमा px बराबर q के रूप में हो जहां p और q y के फलन है और ना की x के या अचर के इस इस्तिती में समकलन समिकरण i.f बराबर e की खाद y के सापिक्ष p का समकलन है और हल x गुणा i.f बराबर y के सापिक्ष q गुणा i.f का समकलन जमा c है नोट यदि dy बटा dx का गुणांक इकाई ना हो तब इसे इस दोरान इकाई बनाया जाना चाहिए उधारण अब कलन समिकरण को हल कीजिए हल दिया गया है dy बटा dx जमा 3x वर्ग y बराबर 6x वर्ग इसे समिकरण एक से चिनहित करें px बराबर 3x वर्ग और qx बराबर 6x वर्ग के साथ दिया हुआ समिकरण रहखिक है समा कलन गुड़क को इस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है i.f बराबर e की खाथ x के सापेक्ष 3x वर्ग का समा कलन जो की बराबर है e की खाथ x घन के समिकरण एक को समा कलन गुड़क से गुणा करने पर हमें विलता है e की खाथ x घन गुणा dy बटा dx जमा 3x वर्ग गुणा e की खाथ x घन गुणा y पराबर 6x वर्ग गुणा e की खाथ x घन अथवा d बटा dx गुणा e की खाथ x घन गुणा y बराबर 6x वर्ग गुणा e की खाथ x घन दोनों पक्षों का समा कलन करने पर हमारे पास है e की खाथ x घन गुणा y बराबर x के सापेक्ष 6x वर्ग गुणा e की खाथ x घन का समा कलन बराबर 2 गुणा e की खाथ x घन जमा c y के लिए हल करने पर हमें मिलता है y बराबर 2 जमा c गुणा e की खाथ घटा x घन क्या आप जानते हैं गोट फ्रियेद विलहेम लेबनीज ने चर प्रितक करन की विधी दी उन्होंने रैकिक अफकलन समे करन का हल भी प्रतान किया सारांज आईए हमने जो कुस्ती का है उसे संक्षेप में दोहराएं एक समी करन जिसमें स्वतंत्र चर आश्रिचर एवं उनके अफकलज समलित होते हैं एक अफकलन समी करन कहलाता है अफकलन समी करन की कोटी अफकल समी करन में उपस्थित उच्चतम अफकलज होती है एक एनवी कोटी के अफकल समी करन के लिए व्यापक हल एक ऐसा हल है जिसमें हल में अचर राशी सी का मान बदल सकता है एक एनवी कोटी के अफकल समी करन के लिए विशिष्ट हल एक ऐसा हल है जिसमें अचर राशी सी का एक विशिष्ट मान होता है इस प्रकार के हल प्रारंभिक मान की समस्याओं में होते हैं यदि दो चरों के बीच के समी करन में एन स्वेच अचर समलित हो तब इन स्वेच अचरों को हटा कर प्राब्द अफकलन समी करन एन घात ये होगा प्रिधक करनिये चर के साथ अफकलन समी करन में सर्व प्रथम हम चरों का प्रथक करन करते हैं एवं फिर उनका समा करन करते हैं प्रथम कोटी के अफकलन समी करन के निम्लब रूप को समगात ये कहा जाता है यदि दोनों कुणांक फलन M तथा N एक समान घात के समघातिय समिकरण हो सर्व प्रतम हम Y बराबर VX कमान रखते हैं तथा फिर परिणामी समिकरण प्रितक करणिये चर होदा है रहकिक अफकलन समिकरण DY बटा DX जमा PY बराबर Q का हल Y गुणा समाकलन कुणक बराबर X के सापेक्ष Q कुणा समाकलन कुणक का समाकलन जमासी जहां I.F समाकलन कुणांक का प्रतीक है बराबर E की घात X के सापेक्ष P का समाकलन जहां P तथा Q X के फलन है यदि अवकलन समी करण के रूप में dx बटा dy जमा px बराबर q लिया जाता है तब इसका हल है x गुणा समाकलन गुणांक बराबर y के सापेक्ष q गुणा समाकलन गुणांक का समाकलन जमासी जहां i.f बराबर e की खात y के सापेक्ष p का समाकलन जहां p और q y के फलन है ना की x या अचर के झाल झाल